तो अब एक बार फिर से भल्लास की आँखों में इशीता बनने वाली है नेगिटिव जहां पर वो एक बार फिर से उनके खिलाप खड़ी होती नजर आएगी और इस बार भी फिर अमन उसके सामने होगा जहां अब भी तक आपने देखा है तो उनों में कैसे जैपूर जाने क वक्त सब कुछ ठीक होने लगता है और नोक जोक शुरू हो जाती है जहां पर एक बर फिर से प्यार भरे पल आपको देखने को मिले दोनों के बीज लेकिन एक बर फिर से अब जैसे ही दिल्ली वापस आ जाएंगे तो उनकी नफरत बाजी बढ़ जाएगी जहां आप देखने वाले हैं कि जैसे ये बात इश्यता को बता चलेगी कि तोशी जी ऐसा बोल रही है तो वो साफ मना कर देगी रौश्णी को उस घर में जाने से क्योंकि उससे पता है कि रौश्णी को वहां पर खत रहा है और इसलिए वह सक्तिदायत देदेगी कि वह ऐसा ना करे जहां पर अब देखना ये है कि रमन तोशी जी की इस उमीद को पूरा करने के लिए क्या करता है जहां इश्रिता तो नहीं आने देगी रौश्णी को उसके साथ ऐसे में अब कहान में ट्विस तो तबाएगा जब भला पर आपनी उसकी रिपोर साथ साथ इश्रिता को भी नवे में अफडेट टॉपन टॉपनेव जब करता है